Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। तो देखिए, आपके आगामी उत्तराखंड पुलिस के एग्ज़ाम के रिगार्डिंग हमारे द्वारा Uttarakhand police special mock series start की गई है, जिसका पार्ट 35 आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ। और ये सीरीज़ आपके अदर उत्तराखंड एग्ज़ाम के लिए भी इम्पॉर्टेंट रहेगी, तो आप सभी लोग हमारी इस सीरीज़ में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। आज के इस क्लास में आप सभी को टॉप 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए जाएँगे और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो भी आपको इसी क्लास में ही बताए जाएँगे। और देखिए, इस मॉक सीरीज़ में हमारे द्वारा करंट के क्वेश्चंस भी इंक्लूड किए गए हैं ताकि करंट अफेयर्स भी आपके इसी मॉक सीरीज़ से ही कवर हो जाएँ। साथ ही साथ जीके जीएस और उत्तराखंड के क्वेश्चन इस मॉक सीरीज़ में मेंशन किए गए हैं। तो काफ़ी महत्वपूर्ण ये मॉक सीरीज़ है आपके आगामी उत्तराखंड पुलिस के एग्जाम के लिए। और डेली ये मॉक सीरीज़ आप सभी को रात को आठ बजे Study with Aim के द्वारा प्रोवाइड कराया जा रहा है। तो डेली आप सभी लोग Study with Aim पर विजिट करके इस मॉक सीरीज़ को फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस मॉक सीरीज़ को हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुँच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड 6.7 के यहाँ पे ग्रुप मेंबर्स हो चुके हैं। सुबह 10 बजे और शाम 8 बजे यहाँ पे क्विज का आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा द इम्पोर्टेंट अपडेट्स पीडीएफ्स यहीं पे शेयर की जाती हैं। लिंक आपको इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, भारत का पहला और एशिया का सबसे बड़ा तरल दर्पण दूरबीन कहाँ स्थापित किया गया है? तो देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत का पहला और एशिया का सबसे बड़ा तरल दर्पण दूरबीन स्थापित किया गया है उत्तराखंड राज्य में। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। और यह एशिया का सबसे बड़ा इंटरनेशनल लिक्विड मिरर टेलीस्कोप है, जिसे समुद्र तल से 2450 मीटर की ऊंचाई पर स्थापित किया गया है। और इस टेलीस्कोप को नैनीताल के Aryabhatta research institute of observational sciences यानी कि एरीज के स्वामित्व वाले देवस्थल वेदशाला परिसर में स्थापित किया गया है। ये ध्यान रखेंगे, नैनीताल जनपद के देवस्थल वेदशाला परिसर में इस टेलीस्कोप को स्थापित किया गया है। तो ये ध्यान रखेंगे, भारत का पहला और एशिया का सबसे बड़ा तरल दर्पण दूरबीन है ये, और ये उत्तराखंड राज्य के नैनीताल में स्थापित किया गया है। अगला क्वेश्चन देखें।
आपदा में फंसे लोगों को रेस्क्यू करने के लिए ड्रोन फोर्स बनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो देखिए, आपदा में फंसे लोगों को रेस्क्यू करने के लिए ड्रोन फोर्स बनाने वाला भारत का पहला राज्य है आपका उत्तराखंड राज्य। ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है उत्तराखंड राज्य। आपदा में ड्रोन फंसे जो लोग हैं, आपदा में फंसे जो लोग हैं तो उनको रेस्क्यू करने के लिए ड्रोन फोर्स बनाने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। और इस फोर्स के माध्यम से आपदा, यातायात और सुरक्षा सहित तमाम कार्यों में मदद मिलेगी। और इसके लिए 300 पुलिस कर्मी जो हैं तो इनको ड्रोन की विशेष ट्रेनिंग दी जा रही है। अगला क्वेश्चन है, भारत में पहली स्टील सड़क का निर्माण कहाँ किया गया है? देखिए, भारत की पहली स्टील सड़क का निर्माण किस राज्य में? गुजरात राज्य में किया गया है। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है गुजरात का जो सूरत है, गुजरात के सूरत में इस सड़क का, इस स्टील सड़क का निर्माण किया गया है। ये ध्यान रखेंगे, गुजरात का सूरत प्रसंस्कृत स्टील स्लैग से सड़क बनाने वाला पहला भारतीय शहर बन गया है और इस सड़क को केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान, वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद, नीति आयोग, केंद्रीय इस्पात मंत्रालय और आर्सेलर मित्तल निप्पॉन स्टील द्वारा संयुक्त उद्यम परियोजना के रूप में विकसित किया गया है। तो भारत की पहली स्टील सड़क का निर्माण गुजरात राज्य के सूरत में किया गया है। अगला क्वेश्चन है, पटरंग वाली का उद्भव किस चंद शासक के समय हुआ था? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपका। देखिए, पटरंग वाली जो है इसका उद्भव किस चंद शासक के समय हुआ था? इंद्र चंद के समय। इंद्र चंद के समय इसका उद्भव हुआ था। देखिए, पटरंग वाली क्या थी? पटरंग वाली जो थी ये एक प्रकार की प्रथा थी, ये ध्यान रखेंगे। पटरंग वाली क्या है भी पूछा जा सकता है। तो पटरंग वाली एक प्रकार की प्रथा थी जिसका उद्भव इंद्र चंद के समय हुआ था। और पटरंग वाली किसको कहा जाता था? देखिए, पटरंग वाली जो उस समय झूठी अफवाहें होती थी, तो झूठी अफवाहों को कहा जाता था पटरंग वाली, जो कि एक प्रथा हुआ हुआ करती थी। और बात करें इंद्रचंद की, तो इंद्रचंद चौथा चंद शासक था और इसने रेशम उत्पादन व रेशमी वस्त्र बनाने का कार्य प्रारंभ किया था और इसने इसके लिए चीन से व्यापारिक संबंध भी स्थापित किए थे। तो काफ़ी महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है और यहाँ पे देखिए ऑप्शन ऑप्शन में आपका दिया नहीं है इंद्रचंद, तो आप करेक्ट कर लीजिएगा। अगला देखिए, कुमाऊं का दार्जिलिंग किसे कहा गया है? देखिए ये भी आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। कुमाऊं का दार्जिलिंग कहा गया है किसको?
कौसानी को। ऑप्शन सेकंड यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दार्जिलिंग आपने नाम सुना होगा, दार्जिलिंग पढ़ा होगा, तो दार्जिलिंग जो है ये किसके लिए फेमस है? चाय उत्पादन के लिए। चाय उत्पादन के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है दार्जिलिंग। और इसी प्रकार उत्तराखंड राज्य का जो कौसानी है, तो कौसानी भी किसके उत्पादन के लिए? चाय उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, इसलिए इसे कुमाऊं का दार्जिलिंग कहा जाता है। कौसानी किस जनपद में स्थित है पूछ लिया जाए तो आपको याद रखना है ये है आपके बागेश्वर। बहुत लोग कंफ्यूजन करते हैं इस क्वेश्चन में, इस पॉइंट में, बागेश्वर में या फिर अल्मोड़ा में किस जनपद में स्थित है, तो कंफ्यूज होते हैं। तो आपको बता दूं कि बागेश्वर जनपद में स्थित है आपका कौसानी। और गोमती व गरुड़ नदी के बीच यह एक पर्यटक स्थल है जो कि किस पहाड़ी पर बसा हुआ है? पिंगनाथ पहाड़ी पर बसा हुआ है। और इसका पुराना नाम पूछ लिया जाए तो बलना इसका पुराना नाम था कौसानी का। और इसके अलावा देखिए सुमित्रा नंदन पंत जो कि महान लेखक थे, तो सुमित्रा नंदन पंत का जन्म स्थल भी कहाँ पर था? कौसानी में ही था। अगला क्वेश्चन देखें, प्राचीन कुमाऊं में प्रचलित शब्द थर्प का क्या अर्थ था? देखिए प्राचीन कुमाऊं में प्रचलित एक शब्द था थर्प, एक शब्द हुआ करता था थर्प, और इसका अर्थ क्या था? इसका अर्थ था इनमें से कोई नहीं। देखिए आपके जो ऑप्शन दिए हुए हैं, एक पैमाना, एक गीत, एक कर, इनमें से कोई नहीं था, तो ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था। देखिए जो आपका थर्प शब्द है वो क्या, उसका जो अर्थ था वो क्या था? कत्यूरी शासनकाल में सामंत जो होते थे, कत्यूरी शासनकाल में होते थे सामंत, तो सामंतों के जो प्रशासनिक भवन होते थे उनको का क्या कहा जाता था? उनको थर्प कहा जाता था। तो ये ध्यान रखेंगे कत्यूरी शासनकाल में, किस शासनकाल में भी याद रखना है, तो कौन सा ये शासनकाल था? कत्यूरियों का शासनकाल था। तो कत्यूरी शासनकाल में सामंतों के जो प्रशासनिक भवन होते थे इनको कहा जाता था थर्प। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में जैविक उत्पादन निगम की स्थापना किस वर्ष की गई? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो देखिए उत्तराखंड में जैविक उत्पादन जो निगम है इसकी स्थापना की गई थी वर्ष 2004 में। ऑप्शन थर्ड यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। उत्तराखंड में जैविक उत्पादन जो निगम है इसकी स्थापना वर्ष 2004 में की गई। और देखिए भारत का जो पूर्णतः जैविक राज्य है वो कौन सा राज्य है पूछा जाए तो आपको सिक्किम राज्य याद रखना है। भारत का पूर्णतः जैविक राज्य सिक्किम राज्य है और उत्तराखंड भी इसी पथ पर अग्रसर है। और देखिए जैविक खेती और जैविक क्रियाकलाप को प्रोत्साहित करने के लिए उत्तराखंड में जैविक उत्पादन निगम की स्थापना की गई। और कब की गई? 24 मार्च 2004 को। 24 मार्च 2004 को उत्तराखंड में जैविक उत्पादन निगम की स्थापना की गई। अगला क्वेश्चन है, राज्य में गोल्डन गर्ल के नाम से मशहूर हैं। तो देखिए, राज्य में गोल्डन गर्ल के नाम से मशहूर हैं दिलराज कौर। ऑप्शन फोर्थ यहाँ पे आपका राइट आंसर है। दिलराज कौर जो है ये गोल्डन गर्ल के नाम से मशहूर है उत्तराखंड राज्य में। दिलराज कौर का संबंध किससे है ये भी पूछा जा सकता है आपसे। तो देखिए किस क्षेत्र से इनका संबंध है, तो निशानेबाजी, निशानेबाजी आपको याद रखना है, निशानेबाजी से इनका संबंध है दिलराज कौर का। और निशानेबाजी में इन्होंने राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पदक जीते हैं, इसलिए इन्हें गोल्डन गर्ल कहा जाता है। और आपसे इसी क्रम में आपसे पूछ लिया जाए कि राज्य में गोल्डन बॉय के नाम से कौन मशहूर है, तो आपको ये भी पता रहना चाहिए। तो गोल्डन बॉय के नाम से मशहूर है रा-, राज्य में जसपाल राणा। जसपाल राणा, जसपाल राणा का संबंध टिहरी गढ़वाल के चलामू गांव से है, जो कि अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाज हैं। ये भी एक अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाज हैं। और जसपाल राणा ने एशियाई खेलों में और राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक प्राप्त किए हैं, तो इन्हें गोल्डन बॉय के नाम से जाना जाता है उत्तराखंड राज्य में, जबकि गोल्डन गर्ल के नाम से किसे जाना जाता है? दिलराज कौर को। अगला क्वेश्चन है, पंतनगर विश्वविद्यालय द्वारा विकसित पीके किस फसल की किस्म है? तो देखिए पंतनगर विश्वविद्यालय के द्वारा इसको विकसित किया गया है पीके, जो कि एक फसल की किस्म है। तो किस फसल की ये किस्म है ये आपको बताना है। जिन लोगों को आंसर आ रहा है कमेंट सेक्शन में आप सभी लोग अपना आंसर कर सकते हैं। तो देखिए पंतनगर विश्वविद्यालय द्वारा विकसित जो पीके है ये सोयाबीन की एक किस्म है। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए पंतनगर विश्वविद्यालय की अगर हम बात करें तो 17 नवंबर 1960 ईस्वी में नेहरू जी ने पंतनगर में देश का पहला कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना की और पंतनगर विश्वविद्यालय के प्रथम जो कुलपति थे ये कौन थे? ये एंथोनी पार्कर थे। एंथोनी पार्कर स्टीवेंसन थे। और देश में हरित क्रांति लाने का जो श्रेय है ये भी किसे जाता है? पंतनगर विश्वविद्यालय को ही जाता है। अगला क्वेश्चन देखें, हल्द्वानी में जागृत जनता का प्रकाशन किसने शुरू किया था? तो देखिए हल्द्वानी में जागृत जनता जो आपका पत्र था, इसका प्रकाशन किसने शुरू किया था? पीताम्बर पांडे ने। ऑप्शन थर्ड यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है। देखिए, वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में हल्द्वानी से जागृत जनता का प्रकाशन शुरू हुआ और किसने इसका शुरू, किसने इस पत्र के प्रकाशन को शुरू किया था? पीताम्बर पांडे ने। अगला क्वेश्चन है, मटकी किस राज्य का नृत्य प्रारूप है? देखिए, काफ़ी महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है। तो मटकी की अगर हम बात करें तो किस राज्य का ये नृत्य प्रारूप है? ये है आपका मध्य प्रदेश राज्य का। ऑप्शन थर्ड यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। मटकी मध्य प्रदेश राज्य का एक लोक नृत्य है। याद रखें, शास्त्रीय नृत्य नहीं कह सकते इसको, एक लोक नृत्य है ये मटकी, जो कि आपके किस राज्य में? मध्य प्रदेश राज्य में किया जाता है। मध्य प्रदेश राज्य का ये लोक नृत्य है। और केरल की अगर हम बात करें तो केरल के दो शास्त्रीय नृत्य हैं, ये आप ध्यान रखेंगे। नृत्यों से अक्सर आयोग के द्वारा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो केरल राज्य के दो शास्त्रीय नृत्य हैं, एक तो है आपका कथकली, कथकली है, दूसरा है मोहिनीअट्टम, मोहिनी अट्टम। तो ये दोनों ही जो नृत्य है ये केरल राज्य में किए जाते हैं। और आपका मटकी जो है ये किस राज्य का नृत्य प्रारूप है? ये है मध्य प्रदेश राज्य का। और देखिए मध्य प्रदेश से रिलेट करके आयोग के द्वारा कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं। मध्य प्रदेश जो है ये दूसरा सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग। तो आपसे पूछा जाए कि भारत में क्षेत्रफल के अनुसार दूसरा सबसे बड़ा राज्य कौन सा है, तो ये है आपका मध्य प्रदेश राज्य। और लोकसभा की, याद रखें लोकसभा की जो एससी सीट सर्वाधिक रिजर्व है वो भी आपके मध्य प्रदेश में ही है। सर्वाधिक छः सीटें, छः सीटें यहाँ पे एसटी के लिए रिजर्व हैं, ये ध्यान रखेंगे। लोकसभा की एसटी की सीट सर्वाधिक रिजर्व वाला जो राज्य है ये मध्य प्रदेश राज्य है। यहाँ पर एसटी के लिए छः सीटें रिजर्व हैं। और बात करें एससी की, तो एससी के लिए सर्वाधिक रिजर्व सीट वाला जो राज्य है ये कौन सा राज्य है? ये उत्तर प्रदेश राज्य है। और यहाँ पर सत्रह सीट एससी के लिए रिजर्व है। तो ये ध्यान रखेंगे, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति ये दोनों के लिए रिजर्व सीट वाला, सर्वाधिक रिजर्व सीट वाला जनपद सॉरी राज्य कौन सा है, ये आपको पता रहना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, फोडोंग मठ भारत के किस राज्य में स्थित है? काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखिए फोडोंग मठ ये किस राज्य में स्थित है? ये है आपके सिक्किम में। ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। फोडोंग सिक्किम राज्य में स्थित एक बौद्ध मठ है, ये ध्यान रखेंगे। ये किस धर्म से संबंधित है? बौद्ध धर्म से संबंधित एक यह मठ है और यह मठ अठारहवीं शताब्दी में निर्मित हुआ था। और इसके संस्थापक कौन है पूछ लिया जा सकता है। तो देखिए इस मठ के संस्थापक चोग्याल ग्युरमेद, चोग्याल ग्युरमेद नामग्याल जो हैं इसके संस्थापक थे। तो ये आपका किस जन, किस राज्य में? सिक्किम राज्य में स्थित है। आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आ रहा है तो लाइक कर लें। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim के को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा आप सभी लोग इस सेशन को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। डेली ये सेशन आप सभी को रात को आठ बजे प्रोवाइड कराया जा रहा है। साथ ही साथ आगामी फॉरेस्ट गार्ड के एग्ज़ाम के लिए भी आप सभी को स्पेशल मॉक सीरीज प्रोवाइड की जा रही है। देखिए आपका फॉरेस्ट गार्ड और उत्तराखंड पुलिस का जो सिलेबस है वो सेम है, तो आप सभी लोग जो उत्तराखंड पुलिस वाले हैं ये फॉरेस्ट गार्ड वाली सीरीज़ भी देख सकते हैं, साथ ही साथ फॉरेस्ट गार्ड वाली उत्तराखंड पुलिस की सीरीज़ भी देख सकते हैं। दोनों ही सीरीज़ जो है ये आपके लिए ही यहाँ पे दिए जा रहे हैं, आपके लिए ही यहाँ पे प्रोवाइड कराए जा रहे हैं ताकि आपको एक ही साथ एक ही एक ही जो आपका सिलेबस है, एक ही सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको बहुत सारा मटेरियल प्रोवाइड करा दिया जाए। तो काफ़ी महत्वपूर्ण ये सीरीज़ रहती हैं आपके जो आपका मॉक सीरीज़ है फॉरेस्ट गार्ड के एग्ज़ाम के रिगार्डिंग और ये आपका उत्तराखंड पुलिस के एग्ज़ाम के रिगार्डिंग। दोनों ही सीरीज़ काफ़ी महत्वपूर्ण है और दोनों में आपको अलग अलग क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो आप सभी लोग ये जो उत्तराखंड पुलिस वाले हैं वो फॉरेस्ट गार्ड वाली सीरीज़ भी ज़रूर देखें। फॉरेस्ट गार्ड के अभी तक आपको 54 पार्ट प्रोवाइड करा दिए गए हैं। दोनों की प्लेलिस्ट बनी हुई है Study with Aim पर, तो आप प्लेलिस्ट चेकआउट एक बार ज़रूर कीजिएगा, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी यहाँ से। और देखिए आपका एग्ज़ाम जो है आप आईओ के द्वारा डिक्लेयर कर दिए गए हैं, कब आपका एग्ज़ाम होने वाला है आप सभी को पता चल गया होगा, तो आप सभी लोग तैयारी में लगे रहें। साथ ही साथ आप सभी को यहाँ पे काफ़ी मदद दी जा रही है Study with Aim के द्वारा, यहाँ पे आप सभी को इम्पोर्टेंट क्लासेस प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। तो आप यहाँ Study with Aim पर एक बार विजिट करके ज़रूर देखें। जिन लोगों ने अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को, जल्दी से आप सभी लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, क्योंकि काफ़ी मेहनत लगती है हमें भी आप सभी को ये क्लासेस प्रोवाइड कराने में। अगला क्वेश्चन देखें, द्वैध शासन किस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट द्वारा लागू किया गया था? मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। तो देखिए द्वैध शासन जो है ये किस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के द्वारा लागू किया गया था? 1919 के एक्ट के द्वारा। ऑप्शन सेकंड यहाँ पे आपका राइट आंसर है। देखिए 1919 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के द्वारा प्रांतीय सरकार को मजबूत बनाया गया और द्वैध शासन की स्थापना की गई थी। और द्वैध शासन क्या है? देखिए द्वैध शासन जब दो शासक एक साथ सत्ता का संचालन करते हैं तो इसे द्वैध शासन कहते हैं। और जो आपका 1919 का एक्ट था तो इस एक्ट इस एक्ट के द्वारा केंद्र और प्रांतों के बीच, केंद्र और प्रांतों, केंद्र और प्रांतों के बीच विषयों का बंटवारा किया गया। और जो विषय क्या थे, देखिए जो विषय भारत के हित में थे उन्हें केंद्रीय सरकार के अधीन रखा गया। और इसके अलावा प्रतिरक्षा, यातायात, विदेश विदेश नीति, शुल्क, सीमा शुल्क, मुद्रा, सार्वजनिक ऋण इत्यादि को केंद्रीय विषय में सम्मिलित किया गया। और स्थानीय स्वशासन, सार्वजनिक स्वास्थ्य और इसके अलावा शिक्षा, पुलिस और जेल तथा सहकारिता आदि को किस विषय में प्रांतीय विषय के अधीन रखा गया था, तो ये ध्यान रखेंगे। इसके अलावा आपसे एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि प्रांतों में द्वैध शासन का जनक किसे कहा जाता है? अक्सर पूछा जाता है ये क्वेश्चन। तो प्रांतों में द्वैध शासन का जनक लियोनस कार्टियस को कहा जाता है, ये ध्यान रखेंगे। और आपसे पूछा जाए कि किस अधिनियम को मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम कहा जाता है, तो ये भी पता रहना चाहिए। तो ये कौन सा अधिनियम है? 1909 का अधिनियम है, जिसे मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम कहा जाता है, यानी कि मार्ले मिंटो सुधार कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, बड़ा इमाम बाड़ा कहाँ पर स्थित है? देखिए काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें यहाँ पे आपको सीखने को मिलेंगी जो कि आपके आगामी एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आप सभी लोग दोनों क्लास को जरूर फॉलो कीजिएगा, उत्तराखंड पुलिस वाले forest gaurd वाली सीरीज़ को और forest gaurd वाले उत्तराखंड पुलिस की सीरीज़ को, दोनों के सिलेबस सेम है, तो आप सभी लोग जी तोड़ मेहनत पे लग जाइए। अगला देखिए, बड़ा इमाम बाड़ा कहाँ पर स्थित है? तो ये है आपका लखनऊ में, ऑप्शन थर्ड यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बड़ा इमाम बाड़ा लखनऊ की एक ऐतिहासिक धरोहर है और इसे भूल भुलैया के नाम से भी जाना जाता है, ये ध्यान रखेंगे, भूल भुलैया नाम से भी इसे जाना जाता है बड़ा इमाम बाड़े को। और इसको अवध के नवाब आसिफुद्दौला ने सत्रह सौ चौरासी से लेकर सत्रह सौ चौरानवे के मध्य बनवाया था और इसे मरहम हुसैन अली की शहादत की याद में बनाया गया था। इसे किसकी याद में बनाया गया था ये भी पता रहना चाहिए। तो मरहम हुसैन अली जो थे इनकी शहादत की याद में इसे बनवाया गया था। अगला क्वेश्चन है, भारत का प्रथम उपग्रह आर्यभट्ट कब छोड़ा गया? देखिए भारत का प्रथम उपग्रह आर्यभट्ट है, आप सभी को पता है, और इसको कब छोड़ा गया था? वर्ष उन्नीस सौ पिछहत्तर में, वर्ष उन्नीस सौ पिछहत्तर यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन फोर्थ बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए आर्यभट्ट को 19 अप्रैल 19 अप्रैल 1975 को लॉन्च किया गया और इसका वजन 36 किलोग्राम था। 36 केजी का इसका वेट था और यह भारत का पहला वैज्ञानिक उपग्रह था। आर्यभट्ट उपग्रह को Indian space research organisation ISRO ने सोवियत यूनियन की मदद से बनाया था। अगला क्वेश्चन है, देहरादून से प्रकाशित पत्र नया जमाना के संपादक कौन थे? काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। तो देखिए, देहरादून से प्रकाशित होता है आपका पत्र नया जमाना और इसके संपादक कौन थे? इसके संपादक थे राधा कृष्णन कुकरेती। ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, नया जमाना पत्र देहरादून से प्रकाशित हुआ। कब प्रकाशित हुआ? वर्ष 1956 में इसका प्रकाशन किया गया और वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे से देहरादून से गढ़वाली भाषा का समाचार पत्र, जिसका नाम था रंत रैबार, रंत रैबार, तो इसका भी प्रकाशन होने लगा वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे से। और 2001 की अगर हम बात करें तो वर्ष 2001 में धात पत्रिका का प्रकाशन भी देहरादून से ही शुरू हुआ। अगला क्वेश्चन है, मिस मैन मिस मैंसल ने वुमेन फॉरेन सोसाइटी की स्थापना कब की थी? देखिए, आपका वुमेन फॉरेन सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? मिस मैंसल ने की थी। इसको करेक्ट कर लीजिएगा, मिस मैंसल है इनका करेक्ट नेम। तो मिस मैंसल ने वुमेन फॉरेन सोसाइटी की स्थापना की थी और कब की थी? 1890 में की थी। ऑप्शन फोर्थ यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, वुमेन फॉरेन सोसाइटी की स्थापना मिस मैंसल ने कहाँ पर की थी? पौड़ी गढ़वाल में। किस जनपद में की थी ये भी पूछा जा सकता है। तो पौड़ी में की थी। और पौड़ी की अगर बात करें तो ये किस पहाड़ी पर स्थित है? कंडोलिया पहाड़ी पर। कंडोलिया पहाड़ी पर स्थित है आपका पौड़ी गढ़वाल। और पौड़ी जनपद का गठन 1840 ईस्वी में हुआ था और 1840 में ही ब्रिटिश गढ़वाल की जो राजधानी है ये श्रीनगर से पौड़ी स्थानांतरित की गई थी। काफ़ी महत्वपूर्ण ये पॉइंट है। और वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर को गढ़वाल मंडल का जो मुख्यालय है ये कहाँ पर बनाया गया? पौड़ी में बनाया गया था। अगला क्वेश्चन है, किस ताम्रपत्र में चंदों के करों का उल्लेख मिलता है? तो देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। तो ये जो ताम्रपत्र है ये कौन सा ताम्रपत्र है? ये है आपका मूनाकोट ताम्रपत्र। चंदों के करों का उल्लेख किस ताम्रपत्र में मिलता है? मूनाकोट ताम्रपत्र। देखिए, मूनाकोट किस जनपद में स्थित है पूछा जा सकता है। तो मूनाकोट है आपका एक स्थान है ना मोनाकोट जो कि पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है। और तालेश्वर ताम्रपत्र की अगर हम बात करें तो मोनाकोट जो ताम्रपत्र है ये कहाँ पर? पिथौरागढ़ जनपद से मिले हैं। और तालेश्वर ताम्रपत्र ये आपके कहाँ से मिले हैं? अल्मोड़ा से मिले हैं, जिनका संबंध किससे था? पौरवों से, पौरवों से इनका संबंध था। और तालेश्वर ताम्रपत्र की खोज वर्ष 1915 ईस्वी में की गई थी। बात करें मझेड़ा ताम्रपत्र की तो मझेड़ा ताम्रपत्र से चंद वंश बम शासकों का संबंध का पता चलता है। और बास्ते जो ताम्रपत्र है, बास्ते ताम्रपत्र ये मांडलिक राजाओं मांडलिक राजाओं की सूची से संबंधित है। और चंद शासनकाल में ताम्रपत्रों को जो उत्कीर्ण करते थे तो उनको क्या कहा जाता था, ये भी आपका इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ये भी क्वेश्चन अक्सर पूछ लिया जाता है। चंद शासनकाल में ताम्रपत्रों के उत्कीर्णकों को क्या कहा जाता था, तो इनको कहा जाता था सुनार, इनको सुनार या फिर सुधार कहा जाता था। ये नोट कर लीजिए, काफ़ी महत्वपूर्ण पॉइंट है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड वन विकास निगम की स्थापना किस वर्ष की गई? देखिए उत्तराखंड वन विकास निगम की जो स्थापना है ये वर्ष 2001 में की गई थी। ऑप्शन सेकंड यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। वन विकास निगम का जो शिविर कार्यालय है ये कहाँ पर स्थित है? देहरादून जनपद में स्थित है इसका शिविर कार्यालय और इसका कार्य है वैज्ञानिक पद्धति से वनों का विदोहन कर विक्रय करना। और लास्ट क्वेश्चन देखिए आज के सेशन का। आज का सेशन काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो आप सभी लोग जिन लोगों ने अभी भी शेयर नहीं किया है मिलकर शेयर कर दीजिए। और आपको आज की ये सीरीज़ कैसी लगी ये आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। अगला क्वेश्चन है, किलकिलेश्वर मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है? देखिए किलकिलेश्वर मंदिर ये आपके अलकनंदा नदी के तट पर स्थित है। ऑप्शन फोर्थ यहाँ पे आपका राइट आंसर है। किलकिलेश्वर मंदिर की स्थापना आदि गुरु शंकराचार्य ने की थी, ये ध्यान रखेंगे। आदि गुरु शंकराचार्य ने इसकी स्थापना की थी और आदि गुरु शंकराचार्य ने केदारनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार भी किया था, ये ध्यान रखेंगे। तो ओके गाइज, आज के सेशन में इतना ही। आई होप आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आता है तो इस सेशन को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे सब्सक्राइब कर लीजिए। आज तो फॉरेस्ट गार्ड की सीरीज़ नहीं आ पाई, थोड़ा सा मैं बिजी थी और कल से आपको रेगुलरली क्लास मिलेगी, तो आप सभी लोग दोनों क्लास को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं एक नई इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।